Awesome, so welcome to this double bottom video. एक कॉमन मैन, एक आम आदमी, एक रिटेल ट्रेडर किस तरीके से जब मार्केट गिरता है वो टाइम पे एक बॉटम पे बाय किया जा सकता है। हर महीने हर महीने 15 से 20 परसेंट किस तरीके से मार्केट में से बन सकते हैं, ये अगर आपको जानने में, सीखने में इंटरेस्ट है तो ये वीडियो आपके लिए है। सेकंड चीज, ये वीडियो किनके लिए नहीं है? सबसे पहला, ये वीडियो उनके लिए नहीं है जिनको कोई टिप चाहिए और शॉर्टकट चाहिए। ये वीडियो उनके लिए भी नहीं है जिनको वीडियो आधा देख के छोड़ के जाना, बिकॉज ये लंबा वीडियो रहने वाला है। मैं अपनी फुर्सत में आया हूं इस क्रेजी लाखों के कंटेंट को फ्री में देने के लिए, तो आप भी अगर फ्री नहीं हो तो डाउनलोड कर लो, बाद में देखना। अदरवाइज आज तो नोटबुक लेके बैठना पड़ेगा, वरना वसूल नहीं कर पाओगे वीडियो। पता है जब हम कोई किताब खरीदते हैं, कहीं पे जाते हैं, लगता है कि पूरा पैसा वसूल कर ले। आज इस वीडियो को वसूल करने के लिए नोटबुक लेके बैठना, क्योंकि this gonna be the crazy one of the greatest video on YouTube and I mean my word. चलो आओ, सो बेसिकली सबसे पहले आज हम क्या सीखने वाले हैं, स्क्रीन पे जाते हैं। सबसे पहले what is chart, then what is chart pattern, उसके बाद में psychology of support and resistance, इसके बाद में what is double bottom. यहां से आपकी मेन स्ट्रैटेजी चालू होती है। What is double bottom, exact strategy क्या है, कहां पे एंट्री करना है, कहां पे एग्जिट करना है, कहां पे स्टॉप लॉस रखना है, क्या करना है। और स्ट्रैटेजी के अंदर दो चीजें बताने वाला हूं। एक कन्वेंशनल, कन्वेंशनल मतलब जो पहले से पड़ा हुआ है इंटरनेट पे। दूसरा अनकन्वेंशनल, जो हमारा खुद का इन्वेंशन है। बाय द वे, आप अगर मुझे नहीं जानते हो तो मेरा नाम है Siddharth Bhanushali and we are on a mission of impacting one crore family by 2025। आप अगर मुझे नहीं जानते हो तो मैं 10 साल से ज़्यादा से ट्रेड कर करता हूँ, खुद के लिए ट्रेड करते हैं, हमारे कुछ क्लाइंट्स हैं उनके लिए ट्रेड करते हैं, फाइनेंशियल प्लानिंग करते हैं, और बाकी अभी कुछ टाइम पहले यूट्यूब वगैरह स्टार्ट किया था फ्रेंड्स फैमिली के लिए, एंड बहुत सारे लोग इस चैनल पे जुड़े हैं और पैसा बनाए हैं। That was about me. In short, एक एक शब्द में कहूँ तो लाखों गवाए हैं, करोड़ों कमाए हैं। ये कहानी है मेरी stock market की। देन स्ट्रैटेजी, दो स्ट्रैटेजी सिखाऊंगा। एक कन्वेंशनल जो किताब में है, दूसरी हमारा इन्वेंशन जो हमारी रिसर्च टीम ने निकाला हुआ है। देन आगे चलता हूं मैं, when this strategy won't work, ये बहुत बड़ी चीज है। आपने अगर ये वाला मेरा वीडियो देखा है स्विंग ट्रेडिंग वाला, जिसपे करीब पांच लाख व्यू है, इस पे एक बेस्ट चीज जो मुझे लगती है वो ये है कि मैंने ये भी बताया कि कभी स्ट्रैटेजी नहीं चलती है जो कोई नहीं बताता है। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि कभी स्ट्रैटेजी नहीं चलने वाली है। Also three things to remember, तीन चीजें जरूर याद रखना ये ट्रेड करने के टाइम पे। और आठवीं चीज, पांच गलतियां जो आपको कभी नहीं करनी है।
I will repeat my word, पांच गलतियां जो आपको कभी नहीं करनी है। ये पूरा का पूरा वीडियो का इंडेक्स रहने वाला है, प्लान रहने वाला है। आप अगर चाहो तो यहाँ वहाँ स्किप कर सकते हो और आगे पीछे जाके देख सकते हो, आपको जो भी कंफर्टेबल लगता है वो। लेकिन मैं फुर्सत में आया हूँ, लाखों का कंटेंट आज फ्री में यूट्यूब पर देने के लिए आया हूँ। आपको अगर ये सवाल है कि मैं क्यों ऐसा कर रहा हूँ तो ये बता दूं, मार्केट इज ओशन, समंदर है, और समंदर में से मैं अगर ये बॉटल लेके जा रहा हूं तो मैं ये बॉटल भर के पानी लेके आऊंगा, और आप अगर बकेट या बल्दी या टेम्पो या ट्रक लेके जा रहे हो तो आप उतना पानी भर के आओगे और उसमें से मेरा पानी कम नहीं होने वाला है, इसलिए मैं दे सकता हूं। सो आगे चलता हूं मैं। सबसे पहला सवाल आता है what is chart. Chart क्या है? सी अंडरस्टैंड, ये तो आपने चार्ट बहुत बार देखा होगा, बट देन सिंपल भाषा में chart is basically a mass psychology. करोड़ों लोग इसमें ट्रेड करते हैं, इनसाइडर ट्रेडर्स होते हैं, कंपनी के इनसाइडर लोग होते हैं, रिटेल ट्रेडर्स होते हैं, म्यूचुअल फंड्स होते हैं, इंस्टीट्यूट्स होती है, एफ आई आईज होते हैं, डी आई आईज होते हैं, ना जाने कितने लोग इस पे ट्रेड करते हैं। बट जब मार्केट नीचे जाता है या मार्केट ऊपर आता है, that basically represents the whole people जो लोग ट्रेड करते हैं। आई विल रिपीट, इतनी सिंपल भाषा में आपको कोई नहीं समझाएगा। फिर से एक बार बोलता हूं, ध्यान से सुनो। Chart is basically a mass psychology and a conclusion. आप कहोगे सिद्धार्थ ये क्या होता है? ये ऐसे होता है, कोई है जिसको पता है कि गवर्नमेंट पॉलिसी क्या है, वो कहां पे ट्रेड करेगा मार्केट में, मार्केट कहां पे रिप्रेजेंट करता है चार्ट पे। कोई है जिसको पता है कि कंपनी का, फॉर एग्जांपल एक्सिस बैंक को लेते हैं, ठीक है, सो कोई है एक्सिस बैंक का सीए, उसको पता है कि अंदर क्या चल रहा है, एक्सिस बैंक का एमडी उसको पता है अंदर क्या चल रहा है, लेकिन कोई गवर्नमेंट का बॉडी का कोई इंसान है जो आरबीआई को रेगुलेट करता है, उसको पता है कि एक्सिस बैंक के लिए क्या पॉलिसी आने वाला है। क्या ये लोग ट्रेड करते हैं कि नहीं करते? करते हैं। सो वो जो ट्रेड करते हैं वो दिखता कहां पे है? वो चार्ट पे दिखता है। वो ये जो चार्ट आपको दिख रहा है वहां पे ये दिखता है। That is chart. Chart is basically a representation of whole India who is trading in Axis Bank. उसमें फिर सब लोग आ गए, मे बी अमित शाह भी आ गए। आप कभी गूगल पे सर्च करना, अमित शाह का पोर्टफोलियो आपको मिलेगा। सो बेसिकली वो भी यहाँ पे ही दिखता है। आप समझ पा रहे हो? आगे चलता हूं मैं। What is chart pattern? अगर आप चार्ट को ध्यान से देखोगे तो चार्ट पे कई तरीके की पैटर्न्स बनती है। कभी आपको इस तरीके का बॉक्स दिखाई देता है, कभी आपको ट्रायंगल दिखाई देता है, कभी आपको कुछ एम दिखाई देता है, कभी डब्ल्यू दिखाई देता है, कभी फ्लैग दिखाई देता है। क्या आप देख पा रहे हो? राइट? फिर से एक बार दिखाऊं, कभी बॉक्स बनता है, कभी ट्रायंगल बनता है, कभी असेंडिंग ट्रायंगल होता है या कभी डिसेंडिंग ट्रायंगल होता है, कभी फ्लैग होता है, कभी डब्ल्यू होता है और कभी एम होता है। मार्केट इसी साइकोलॉजिकल पैटर्न पे चलता है। See, human behaviour is repetitive.
I will repeat, simple, it's a psychology, it's a deep stuff. सुनो ध्यान से, human behaviour is repetitive. So basically आप सुबह उठ के क्या करते हो? शायद वॉशरूम जाते हो, ब्रश करते हो, ब्रेकफास्ट करते हो और फिर फटाफट फटाफट अपने ऑफिस के लिए निकल जाते हो। आपकी 90% ऑफ जिंदगी ऐसे ही जाती है। अग्रीड और नॉट? Simple, right? इसी तरीके से मार्केट में जब ह्यूमन ट्रेड करते हैं, दैट इज आल्सो रिपीटेटिव। आप कुछ शब्द बहुत बार बोलते हो, जैसे मैं ऑसम बहुत बार बोलता हूं, आपने सुना होगा, फैंटास्टिक, चलो ये मैं बहुत बार करता हूं, it's a repetitive, yes और no, right? Even the clothes we wear, आपने मुझे ये जैकेट में बहुत बार देखा होगा, शायद आपका भी, आपके पास भी कुछ ऐसे कपड़े होंगे जो रिपीटेटिव होंगे, अग्रीड और not? Exactly, it's a psychological thing. Human being repeat stuff, that's a human nature. इसी तरीके से stock market चलता है। stock market में कुछ चार्ट पैटर्न्स होती है जो मैंने अभी कुछ देर पहले आपको कुछ मैंने दिखाई। इस तरीके की चार्ट पैटर्न्स जो है वो मार्केट में रिपीटेटिव ट्रेड होती है। आप अगर उन chart pattern को समझो और उस पर एग्जीक्यूट करो तो पैसे बन सकते हैं और उन पैसों से आप वो कर सकते हो जो आप करना चाहते हो। फिर चाहे आप जॉब छोड़ो या अपने बिजनेस को ग्रो करो, दैट्स योर चॉइस। हम्म, चाहे आप उसके अपने फैमिली को बड़ा घर लेके दो या फिर सेफ्टी के लिए एक एफडी बनाओ, that's your choice. But then yes, my focus will be पैसा कैसे बनेगा। किताबी नॉलेज से कुछ नहीं होता है, एग्जीक्यूशन स्ट्रैटेजी दूंगा स्टेप बाय स्टेप। अभी मैं स्ट्रैटेजी पे आया नहीं हूं, chart pattern पे खड़ा हूं, तो मैं साइकोलॉजी समझा रहा हूं chart pattern की। ये आपको समझ में आ रहा है? हम्म, ध्यान पूरा यहाँ पे है ना, बुक वगैरह आप लेके बैठे हो। उम्मीद कर रहा हूं मैं आज ऐसे ही वीडियो नहीं देख रहे हो, मस्त बोलता है सिद्धार्थ, जोक मारता है, मजा आता है, हाँ, नोटबुक के साथ। सो बेसिकली अगली चीज क्या है आपका, chart pattern पे था मैं, तो chart pattern is repetitive, human behaviour is repetitive, इसलिए chart pattern भी रिपीट होती है और वो वैसे ही चलती है। सो आप अगर उस पर पैसे बना पाओ स्ट्रैटेजी से तो आपके जिंदगी के सपने सच हो सकते हैं। ये मेरा कहने का मतलब था। हम्म, आगे चलूं, यहां तक है, क्लियर है chart pattern वगैरह? आगे चलता हूं मैं। Psychology of support and resistance, this is crazy. इतना सिंपल भाषा में समझाऊंगा, मजा आ जाएगा आपको, ध्यान देना। बहुत बार सुना है ना सपोर्ट रेजिस्टेंस, स्टॉक सपोर्ट पे, निफ्टी सपोर्ट पे, अब पहली बार ध्यान दो, समझ में आएगा। So basically it's very simple, ठीक है। मार्केट एक बार नीचे आया, so for example this is what happens with market. Market नीचे आया, देन आप अगर देखोगे सो मार्केट वहां से ऊपर गया तो हमको ये समझ में आता है मार्केट था पाँच सौ रुपये, वहां से मार्केट आया चार सौ रुपये। अब जो चार सौ रुपया है that is your support. I will repeat, चार सौ रुपया इज योर सपोर्ट। अब नेक्स्ट टाइम मार्केट जब भी ये लेवल में आता है, मार्केट जब भी ये एरिया में आता है, आई विल रिपीट, मार्केट जब भी चार सौ रुपए पे आता है, चांसेस इज वेरी हाई कि वापस मार्केट ऊपर जाएगा। ड्रॉ करके दिखाता हूं मैं आपको। सो फॉर एग्जांपल मार्केट चार सौ से गया चार सौ तीस, ठीक है। So again if market comes to that same zone which is four hundred and वहां पे अगर ऊपर जाना शुरू करता है, सो चांसेस बहुत ज्यादा है कि ये फिर से जो पिछली बार जो चार सौ तीस का जो रेजिस्टेंस बना था वहां तक मार्केट आएगा। अब सवाल है कि वाई, क्यों ये सपोर्ट रेजिस्टेंस क्रेजीली वर्क करते हैं मार्केट में। सिंपल भाषा में बताऊंगा, ध्यान यहां पे देना वरना नहीं समझ में आएगा और मैं यहां पे टाइम पास नहीं कर रहा हूं। In life I want one thing is result, बातें नहीं, रिजल्ट। पासबुक पे एंट्री आना चाहिए बस, ठीक है। अगर रिलेशनशिप है तो रिलेशन अच्छा होना चाहिए, हेल्थ है तो हेल्थ अच्छा होना चाहिए, बॉडी पे मसल दिखना चाहिए, हाँ, रिजल्ट, ज्ञान नहीं। सो ये मैं आपको जब अभी ड्रॉ करके दिखा रहा हूं, ये रिजल्ट की बात कर रहा हूं मैं, ये क्यों चलता है। हम्म, फिर से एक बार मैं सब कुछ डिलीट करके आपको एक बार दिखाता हूं कि किस तरीके से वर्क होता है। Let me show you again, delete करने तो मुझे सब कुछ। Okay, now see, pay attention. Market था पांच सौ रुपए, मार्केट पांच सौ रुपए से आया नीचे, कितना, चार सौ रुपया, ठीक है। यहां से मार्केट ऊपर गया फोर थर्टी, वापस मार्केट नीचे अगर आता है, अगर ऑब्वियसली पॉसिबिलिटी है ऊपर जाए या नीचे है, अगर मार्केट नीचे आता है तो चांसेस बहुत ज्यादा है कि फिर एक बार चार सौ के आसपास से मार्केट बाउंस करेगा, जो यहां तक जा सकता है। अब सवाल यह है कि क्यों बाउंस करेगा। सुनो, let me just delete this area, ठीक है, ओके। अब सुनो और समझो, मार्केट अगर यहां पे फॉर एग्जांपल फोर थर्टी आया तो कौन-कौन इंतजार कर रहा है चार सौ आने का? क्या ऐसे कुछ लोग होंगे जिन्होंने चार सौ में खरीदा था लेकिन अब फोर थर्टी हो गया, सो वो वेट कर रहे, फिर से चार सौ, चार सौ आएगा ना मैं खरीदूंगा, फिर से चार सौ आएगा ना मैं खरीदूंगा। यस और no? So basically the first category of people is who has missed, जिन्होंने मिस कर दिया है पहली बार। यस और no? Basic, right? Second category of people, जिन्होंने पहले भी ट्रेड किया है। सो फॉर एग्जांपल कोई बहुत बड़ी एफ आई आई है या डी आई आई है, सी टाटा मोटर या टाटा स्टील या निफ्टी या बैंक निफ्टी को 400 वाला 430 आप और मैं मिला के नहीं कर सकते। हम्म, उसके लिए कोई बड़ा जायंट प्लेयर चाहिए जिसके पास लाखों करोड़ों रुपए हो। सो वो लोग पता है कैसे सौदे मारते हैं, कैसा सौदा मारते हैं? They basically buy in a range. So basically उन्होंने बाय किया ये रेंज में, विच इज 400 से 410 रुपया। सो उन्होंने 5 लाख क्वांटिटी टाटा मोटर बाय किया 400 से 410 की रेंज में, स्टॉक हो गया 430। तो वो रिटेल ट्रेडर के साथ भागते नहीं है पीछे पकड़ने के लिए स्टॉक को, दे वेट, बिकॉज वो जानते हैं कि मैं अगर ये स्टॉक को और खरीदूंगा नहीं तो थोड़ा तो नीचे आने ही वाला है। सो, इसलिए स्टॉक नीचे आता है, पर उनके ऑर्डर्स पहले से लगे होते हैं। ये जो ऑर्डर है यहाँ पे इनका 400 वाला, वो ऑर्डर यहाँ पे भी लगा हुआ है 400 और 410 की रेंज में। तो नेक्स्ट टाइम जब भी स्टॉक उनका नीचे आता है, उनके जो पेंडिंग ऑर्डर्स है वो एग्जीक्यूट होते हैं और स्टॉक ऊपर जाता है। That's the psychology, that's the real thing, that's the secret जो मैं आपको बता रहा हूं। लाखों रुपए की चीज है ये, ध्यान देना। सो बेसिकली ओल्ड पीपल कौन बाय करता है? ओल्ड पीपल, जो पुराने लोग हैं। थर्ड कैटेगरी, और कौन बाय करेगा? ये तीन तो बाय करेंगे ही, और कौन बाय करेगा? थर्ड पीपल, कुछ लोग होंगे जिन्होंने शायद यहां पे शॉर्ट किया होगा, आई विल शो यू। कुछ लोग होंगे जिन्होंने ये जोन में शॉर्ट किया होगा, शॉर्टर्स, यस और नो, शॉर्ट करते ना लोग मार्केट, वो भी यहां पे खुद का शॉर्ट को कवर कर लेंगे। They will also cover their short. So basically shorters, these are the three main fundamental category of people जो ट्रेड करते हैं सपोर्ट पे और जिसके वजह से मार्केट ऊपर जाता है। That's the psychology behind support and resistance works, and this is crazy. अगर आप इस चीज को गहराई से समझ पाते हो, this is mind boggling. हम्म, वरना अगर यूट्यूब है मजा आता है के लिए वीडियो देख रहे हो तो वेस्ट है। पूरा एनर्जी में हूं आज, बोल रहा हूं, we will change the way India trade. System से पैसा बनता है, सिस्टम वर्क्स, ह्यूमन फेल। फिर से बोलूं, ध्यान देना, system works, human fail, period. That's a secret. Business system पे चलते हैं, जॉब आप जो करते हो वो सिस्टम पे चलता है, मार्केट से पैसा भी सिस्टम से ही बनेगा। आगे चलता हूं मैं। What is double bottom? Now let me again delete all this stuff.
पूरा ध्यान देना यहाँ पे, नोटबुक और पेंसिल के साथ में, और व्हाट्सअप फेसबुक थोड़ा भी नहीं। हाँ, सीरियस मैटर चालू है पैसा बनाने का, तो ध्यान दो। फिर आगे चलता हूं मैं। So basically what is double bottom? Double bottom is very simple. Market पहले नीचे आता है, step one is this down trend. ये डाउन ट्रेंड होना चाहिए, बिना इस डाउन ट्रेंड के double bottom कंसिडर नहीं किया जा सकता है। बहुत तो ऐसे लोग हैं जो इस double bottom को ट्रिकी समझते हैं या फिर उनको नहीं समझ में आता है। Step one is down trend होना चाहिए। Step two, market should go like this, market should go like this, market retrace होना चाहिए। अब यहां पर इंपॉर्टेंट चीज बनती है, you should have a big green candle और अ बिग व्हाइट कैंडल। मैं जो सॉफ्टवेयर यूज करता हूं उसमें बिग व्हाइट है, आपने बहुत बार देखा होगा। सो ये जो एरिया है आपका, ये एरिया में आपको काफी सारे बिग ग्रीन कैंडल्स बनने चाहिए या बिग व्हाइट कैंडल बनने चाहिए, बुलिशनेस दिखनी चाहिए। हेलो, सुन रहे हो? बुलिशनेस, बुलिश, तेजी, तेजी, तेजी दिखनी चाहिए ये बॉटम पे। इसके बाद में नेक्स्ट बॉटम करीब वही जोन में बनना चाहिए, something like here, that's your buy, boom. ठीक है, अब इसमें दो जगह पे लोग, that's basically a double bottom pattern. पहले जहां पे बॉटम बना था वहीं पे फिर से बना, ठीक है। इसे सपोर्ट भी कहते हैं, बहुत लोग इसे सपोर्ट भी कहते हैं, बहुत लोग double bottom भी कहते हैं, बॉक्स पैटर्न भी कहते हैं, but double bottom is a classic word, orthodox word जो आप यूज कर सकते हो। अब ट्रेडिंग कैसा करना है वो हम आगे देखेंगे, बट then अभी के लिए कॉन्सेप्ट समझाने के लिए market should go like this. So you basically buy near to this zone, you buy near to this zone and that's how you make money. ठीक है, ये हम पूरा स्ट्रैटेजी में स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। कॉन्सेप्ट मैंने बताया, थियोरेटिकल पार्ट मैंने बताया, which is basically practical psychology वगैरह समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, बट ये कुछ इंपॉर्टेंट चीजें थी जो मुझे आपको बतानी थी। सो बेसिकली चलो आगे चलते हैं। इसके बाद में बात आती है स्ट्रैटेजी की, कि एग्जीक्यूट क्या करना है, काम क्या करना है। बेसिकली ये दो तरीके से होता है। एक है हार्डवर्क, जो आप मैन्युअली स्कैन करोगे खुद से मेहनत करके, वीकली करोगे तो चलेगा। करीब आपको 200 से 500 स्टॉक मैं रिकमेंड करता हूं, निफ्टी 200 या निफ्टी 500, दैट्स योर चॉइस। दूसरा ऑप्शन है निफ्टी 200 या निफ्टी 500 में आप स्कैन कर सकते हो सॉफ्टवेयर से, ठीक है। कैसे करना है, क्या करना है, मैं आपको सब बताता हूँ। सॉफ्टवेयर आप ढूंढ सकते हो, जो मेरे पास है वो मैं आपको दिखा दूंगा मैं क्या यूज करता हूँ। बाकी आप गूगल यूट्यूब पे बहुत है, ढूंढ लो आपको कौन सा सूट करता है, ठीक है। मुद्दे पे आता हूं मैं, स्ट्रैटेजी पे। सबसे पहले बात आती है टाइम फ्रेम। सो बेसिकली आपको टाइम फ्रेम जो है सो बेसिकली आपका जो टाइम फ्रेम है वो या तो रहेगा वीकली चार्ट या तो आपको रहेगा डेली चार्ट। ये दो में से एक टाइम फ्रेम यूज करना है। सर क्या हम इंट्राडे करें इस पे? That's your choice. Sir currency पे चलेगा क्या? That's your choice. Commodity पे चलेगा sir? That is also your choice. Sir bitcoin का स्ट्रेटेजी बताओ, that is also your choice. Sir options में चलेगा? नहीं चलेगा। हाँ, equity CNX 200 and CNX 500, that is what I recommend from my side. बाकी आपको जहां पे यूज करना है वहां पे करो, थोड़ा सा दिमाग लगा के करना, मेहनत करके करना, प्रैक्टिस करके करना। बट then मैं पर्सनली रिकमेंड करता हूं कि ये वीकली और डेली जो मैं आपको बोल रहा हूं वहां पे स्टिक रहो। आगे चलता हूं मैं, टाइम फ्रेम हो गया। नेक्स्ट बात आती है stock selection. This is crazy. अगर ये सॉल्व हो गया आपका 90% ऑफ द सिस्टम सॉल्व हो गया। मोस्ट ऑफ द पीपल जो लोग गलती करते हैं वो यहीं पे करते हैं, स्टॉक सिलेक्शन। हम्म, ध्यान देना। फर्स्ट कंडीशन इज, जो मैं आपको बोल रहा हूं, पहली कंडीशन है एक प्रॉपर सा डाउन ट्रेंड होना चाहिए ऐसे, ठीक है। सेकंड कंडीशन है एक अपस्विंग होना चाहिए, और वो अपस्विंग में एक चीज ध्यान रखना, आपका सर चार्ट पे दिखाओ ना, दिखाऊंगा भाई, चार्ट पे दिखाऊंगा, पहला लॉजिक तो समझो। हाँ, अब कुछ लोग होंगे जो दूसरे चार वीडियो देख के आए रहेंगे, वो बोलेंगे सर जल्दी बताओ, सर जल्दी बताओ। पूरे जब इंडिया को सिखाना है, पूरे भारत देश को सिखाना है, तो मैं जल्दी नहीं जा सकता हूं। आप शायद फॉरवर्ड कर सकते हो, बिकॉज मैं जल्दी जाऊंगा तो एक लाख लोग समझ सकते हैं, दस करोड़ लोग, करोड़ लोग नहीं समझ सकते, बिकॉज उनके लिए ये बहुत नया है। यस और नो? सो जिनको आता है थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड कर लो, जिनको नहीं आता है ध्यान दो। देन बेसिकली मैं आपको बोल रहा था ये जोन में जहां पे ये ग्रीन है वहां पे बिग व्हाइट कैंडल होना चाहिए। कौन सा? Big white. अब बिग व्हाइट या big green is the same thing. मैं व्हाइट वाला सॉफ्टवेयर यूज करता हूं, आप ग्रीन वाला कर रहे हो तो बिग ग्रीन ढूंढ लो। बेसिकली बुलिशनेस होना चाहिए। दूसरा कंडीशन, आगे मार्केट फिर से नीचे आना चाहिए ऐसे। हम्म, क्लियर स्ट्रैटेजी बता रहा हूं, यही ड्राइंग आपको चार्ट पे ढूंढना है। इजी है, सिंपल है। आप कर, सर मैं कर पाऊंगा क्या, मैं स्टूडेंट हूं सर। पांचवी, अगर पांचवी कक्षा आपने अगर पढ़ी है तो आप ये कर सकते हो। सर मैंने सिर्फ फोर्थ स्टैंडर्ड तक ही पढ़ा है, मैं कर सकता हूं? आपको ये समझता है ये पेन कौन से कलर का है, यस और नो? को क्या बात करता है सिद्धार्थ, व्हाइट कलर का है। एग्जैक्टली, तो फिर आपको ये चार्ट पे भी समझता है व्हाइट बॉक्स और ब्लैक बॉक्स।
सिंपल कर सकते हो, चाहे हाउसवाइफ हो, कॉमन मैन हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, लॉयर हो, स्टूडेंट हो, मैकेनिक हो, चाहे कुछ भी हो, आप ये कर सकते हो। बस थोड़ी सी मेहनत की जरूरत है, थोड़ा सा मेहनत और थोड़ा सा दिल, दो चीज चाहिए कोई भी काम करने के लिए। यस और नो? हम्म, जो लोग हाउसवाइफ है घर में, जब दिल अच्छा होता है, लाइक मन होता है खाना बनाने का, उस दिन अच्छा खाना बनता है। टेस्ट की हो ऐसा कभी, जब शायद भाई आने वाला हो, चाहे खुद के मॉम डैड अगर कभी आने वाला हो, तो शायद थोड़ा थोड़ा तो टेस्ट में फर्क पड़ता ही है। अग्रीड और नॉट? हम्म, जितने भी हाउस वाइफ है उनको पूछ रहा हूँ, फर्क पड़ता है ना? ये भी वैसा है, थोड़ा सा दिल और थोड़ा सा मेहनत, दो चीज चाहिए बस। आगे चलता हूं मैं। अब यहाँ पे आपको स्टॉक सेलेक्ट करना है नियर टू दिस जोन। यहाँ पे आपके रडार में होना चाहिए, आपको ये संडे संडे देखना है, जब स्टॉक ऐसे सेटअप पे खड़ा है यू सिलेक्ट इट, ठीक है। वापस एक बार रिवीजन करवा देता हूं मैं आपका। पहला होना चाहिए ये डाउन ट्रेंड, यस। दूसरा होना चाहिए ये अप ट्रेंड, तीसरा होना चाहिए यहाँ पे बिग वाइट, चौथा आना चाहिए ये डाउन ट्रेंड, डाउन स्विंग आप बोल सकते हो, एंड देन पांचवा यहाँ पे जब मार्केट ऊपर जाए तो फिर एक बार हमें मिलना चाहिए कुछ ग्रीन कैंडल्स, बिग वाइट्स और बिग ग्रीन्स। बेसिकली ये पांच चीजें हैं जिससे ये कंप्लीट सेटअप बनता है। चार्ट बहुत दिखाऊंगा, कहीं नहीं जाने वाला हूं मैं, आज पूरे मूड में आया हूं आपको सिखाने के। छोटा वीडियो बन रहा है, बड़ा वीडियो आई डोंट नो, भले पांच लोग ये वीडियो देखेंगे और पैसा बनाएंगे ना, मुझे चलेगा, लेकिन वो पांच लोगों की जिंदगी बदलनी चाहिए ये वीडियो से। दैट इज माय पर्पस, ध्यान देना। ये पांच चीजों से स्टॉक सिलेक्ट होता है। आगे चलता हूं फिर मैं अपने इंडेक्स में। एंट्री कहां पे करना है सर, ये इंपॉर्टेंट चीज है। अब पूरा ध्यान देना यहां पर, सुनो एंट्री कहां पे करना है। सो एंट्री आपको करना है, पहले हम डिलीट कर देते हैं थोड़ा सा चीजों को। Let's delete, delete, okay this will work. इसको भी एक बार डिलीट कर दे, फैंटास्टिक। सो बेसिकली फर्स्ट एंट्री जो होता है दिस इज अनकन्वेंशनल, ठीक है। जो लोग नॉर्मल लोग सिखाते हैं या फिर जो यूट्यूब वगैरह पे है, बुक किताब में है, वो ये होगा कि you buy after this breakout, ठीक है, यहां पे आपको बाय करना है। सो दिस इज बेसिकली ए किताब का knowledge, this is basically a bookish knowledge. But then what I will recommend is As a trader my goal is to get the best risk to reward ratio. चाहे दुनिया में कोई भी प्रोफेशनल ट्रेडर है, यही भाषा बोलेगा, रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो बढ़ाओ। There is something called as high probability trade, high risk to reward trade. सुनो, this is the thing, what you need is a big green or bullish candle near this zone. हम्म? यहां पे हमें पहला सौदा मारना है, यहां पे हमें पहला रिस्क लेना है। So you buy above the high, stop loss below the low. This is crazy, okay? अगर ये सी दो पॉसिबिलिटी है, या तो ट्रेड चलेगा या तो नहीं चलेगा। आप जानते हो कि आपको रिस्क टू रिवॉर्ड पे ट्रेड करना है, फिक्स योर रिस्क। अगर आपने ये रिस्क मैनेजमेंट वाला वीडियो नहीं देखा है तो ये वीडियो के बाद में जरूर आप वो वीडियो देखना और बाद में ये वीडियो को रिविजन करना वापस। बट देन सुनो ध्यान से, सुनो सुनो यहाँ पे, यहाँ पे ध्यान दो। आ, आपको रिस्क लेना है हजार रुपए का, डिपेंड्स ऑन योर पोर्टफोलियो। अगर आपका पोर्टफोलियो दस लाख का है तो आप रिस्क लोगे लाइक सात हजार, दस हजार, बारह हजार, पंद्रह हजार, जो भी आपको बैठता है, ठीक है। एक आइडियल रिस्क होता है पंद्रह लॉस होने के बाद आपको सुकून से नींद आए। सो फॉर एग्जांपल मेरा लाख रुपए का पोर्टफोलियो है और मैंने पर ट्रेड में रिस्क लेता हूं दो दो हजार का, तो पंद्रह ट्रेड जाने के बाद में मेरे कितने रुपए गए, दस ट्रेड का बीस हजार और दस हजार तो थर्टी थाउजेंड मेरा गया। क्या मुझे नींद आएगा? मुझे नींद आएगा, चलेगा, ठीक है। That's my ideal risk. So basically you take the risk जहां पे पंद्रह ट्रेड जाने के बाद में आपको नींद आए। सो यहाँ पे मैंने हजार रुपए का रिस्क लिया। फॉर एग्जाम्पल मेरा जो भी पचास हजार लाख रुपए का पोर्टफोलियो है। अब मार्केट जाएगा ऊपर तो आपका बाय हो जाएगा। अब ये पहली क्वांटिटी आपने बाय की है। Professional traders make money with pyramiding. अब मार्केट अगर ये लेवल के ऊपर जाता है, जो ये रेजिस्टेंस पॉइंट था, जो ये रेजिस्टेंस पॉइंट था, मार्केट अगर इसके ऊपर जाता है, your job is to buy more. Market इसके ऊपर गया, सो फिर से आपको एक बुलिश कैंडल मिलेगा ऐसे, again buy above the high and stop loss below the low. This is crazy. अब आपका जो टारगेट है वो होगा इसका जितना हाइट है। फॉर एग्जाम्पल ये ऑरेंज पॉइंट जो मैंने किया हुआ है, जो आपको दिख रहा है, that point to this point, ठीक है। ये जो पॉइंट है अगेन मैं ऑरेंज ही कर देता हूं, this point to this point जितना हाइट है ना, फॉर एग्जाम्पल ये आपका जो टॉप है वो है वन ट्वेंटी रुपीज, ये जो आपका ऑरेंज है वो है सौ रुपया। सो ये बेसिकली आपका रेंज बनता है ट्वेंटी रुपीज। हम्म, ये आपका रेंज कितने का बना, बीस रुपए का, तो आपका टारगेट बना फोर्टी रुपीज ऊपर। सो आपका टारगेट होगा one sixty, one twenty plus forty, इसका डबल।
That's your target. अब ये जो क्वांटिटी है ये एग्जिट होगा सीधा 160 पे, और ये जो क्वांटिटी है वो भी सीधा एग्जिट होगा 160 पे। अगर आपको ऐसा एक या दो ट्रेड भी मिलते हैं महीने में, बूम, यस, यहां पे हो pumped, yes और no? I am super happy and pumped to shoot this video. हाँ, मजा आ रहा है कि पक रहा है? I don't know, मुझे तो बड़ा मजा आ रहा है। I don't know about you, कितने लोगों ने अभी तक वीडियो देखा, कितने लोग छोड़ के चले गए, मुझे बड़ा मजा आ रहा है ये बताने में। ध्यान दो यहाँ पे, ये बेसिकली मैंने आपको टारगेट सिखाया, एंट्री सिखाया, स्टॉप लॉस सिखाया। वापस मैं अपने अगर जूने वाले इस पे जाऊँ, स्टॉप लॉस था वो मैंने ऑलरेडी बता दिया जो, अ, यहाँ पे आना चाहिए था। देन क्वांटिटी था, आ, क्वांटिटी, क्वांटिटी मैंने आपको बोला राइट, कैसे गिनना है, एक बार पेपर पे दिखा दूँ आपको क्वांटिटी। अगर मेरा पोर्टफोलियो 1 लाख का है तो मेरा 15 ट्रेड करने के बाद में कितने रिस्क पे सुकून आएगा। फॉर एग्जांपल आप कहते हो मैं हीरो हूं, मैं पर ट्रेड 5000 का रिस्क लूंगा Siddharth. So basically what's your total loss? Your loss is 75,000। 5000 के हिसाब से 75,000 आपका लॉस है। तो लाख रुपए के पोर्टफोलियो में 75,000 रुपया गए, आपको नींद आएगा शांति से? यस और नो? नो। लाख siddharth, लाख रुपए का पोर्टफोलियो 75% डाउन, नींद कैसे आएगा? 20-30,000 I can manage, fine. अगर 20-30,000 यू कैन मैनेज तो 15 ट्रेड हजार डेढ़ हजार के आसपास रिस्क रखो आपका, 2,000 के आसपास, 2,000 से ऊपर मत जाओ। समझ गए ना लॉजिक को? डिलीट कर दूं सब ड्राइंग अभी? चलो डिलीट कर देता हूं। फिर से एक बार ड्राइंग देखते हैं, एक बार रिवीजन के लिए, और बाद में हम चार्ट पे जाते हैं। चलेगा? जो लोग को ऑलरेडी पूरा समझ में आ चुका है और बोल रहे कि सर हमको रिवीजन नहीं चाहिए, यूट्यूब है, वीडियो शॉर्ट रखो, आगे चलो, उन लोग स्किप कर सकते हैं थोड़ा सा, ठीक है। I will just, uh, revise it for those people जिनको रिवीजन चाहिए। सिंपल सी चीज है, पहले आपको चाहिए एक down trend, then you need up trend, up swing, then यहां पे अगर ये बॉटम पे, जिस बॉटम को हम ऑरेंज कलर में मार्क करते हैं, जिसका लो है 100 रुपए का, एंड यहां से वापस मार्केट नीचे आता है और ये जो आपका टॉप बना अगेन ऑरेंज वाला जो है 120 का। सो बेसिकली ये आपका एक रेंज बन जाता है ट्रेड करने के लिए। अब आपको क्या चाहिए, now what you need is a big white और big green near to this zone. You buy above the high, stop loss कहां पे रहेगा, stop loss will be below the low. Simple. Target कहां पे होगा वो ध्यान दो। अब इसका जितना हाइट है ना आपका, ये आपका जो भी हाइट है उस वो हाइट है 20 रुपया, तो 20 into two that is your target. So basically 120 plus 40 is your target, so 160 is your target, 160 रुपए। यस और नो?
Hello, yes और no? Yes. So basically that's your target and it's crazy, okay, it's crazy. अगर यहां पे आप बाय करते हो 107 रुपए पे और आपका 160 टारगेट है, what's the ROI, what's the rate of return? Hello, so आपका 107 पे पहला बाय हुआ, 98 पे शायद आपका पहला स्टॉप लॉस आएगा अप्रॉक्स। अब आप वेट करोगे ये ब्रेकआउट का, क्योंकि यहां पे आपको और एक बार बाय करना है, you will buy again. So market अगर इसके ऊपर जाता है एंड वहां पे हमको फिर एक बार एक ग्रीन कैंडल मिलता है, so again we will buy above the high, boom, stop loss below the low, ठीक है। 98 वाला स्टॉप लॉस उसकी जगह पे 107 का सपोज, अ, ये बाय है और ये स्टॉप लॉस जो भी आपका बनता है कैंडल के हिसाब से वो स्टॉप लॉस उसकी जगह पे यू विल बाय एंड बाद में you will exit at 160। That's the strategy, ठीक है। अब चार्ट पे जाते हैं, प्रैक्टिकल चार्ट देखते हैं, रियल चार्ट जिस पे आप ट्रेड कर सकते थे और आपको इस स्ट्रैटेजी पे फ्यूचर में ट्रेड कैसे करना है। इसके अलावा एक और एक चीज देने वाला हूं which is crazy, mind boggling, unconventional double bottom trading. ये, ये तो शायद कहीं ना कहीं पे आपको मिल जाएगा जो मैंने अभी तक सिखाया है, लेकिन आगे जो मैं एक स्ट्रैटेजी सिखाने वाला हूं जो हमारा इन्वेंशन है, फिर से बोलता हूं ध्यान से सुनो, जो हमारा इन्वेंशन है, आप इन्वेंशन कहो कि डिस्कवरी कहो, I guess discovery is a right grammar in English, ठीक है। इन्वेंशन मतलब हमने पैदा किया और डिस्कवरी मतलब जो था उसे हमने डिस्कवर किया। So right, discovery is a appropriate word than invention. Okay, now I will repeat the words. जो हमने डिस्कवर किया है मार्केट में। सो पूरा वीडियो देखना, आज छोड़ के मत जाना। सो अब चार्ट पे मैं चलता हूं, निफ्टी के चार्ट पे। पेन को रख देते हैं थोड़ी देर, लाइव मार्केट, अब लाइव मार्केट बोलो कि पुराना चार्ट बोलो आपकी मर्जी, बट देन सबसे पहले 44 मूविंग एवरेज को थोड़ी देर के लिए होल्ड कर देते हैं और हटा देते हैं। एंड देन सबसे पहले मैं थोड़ा सा पीछे लेके चलता हूं मैं आपको, and let me show you something crazy. So basically आप यहां पे देख सकते हो जो हमने अभी तक सीखा है वैसा कुछ। सबसे पहले मार्केट आप देख सकते हो यहाँ पे किस तरीके से नीचे आया है, यस और नो। अब ये जो जोन है 7900 के आसपास, that is your basically a support zone जो double bottom के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आगे डॉजी कैंडल बना, ब्लैक कैंडल बना, boom, big white. This is the time to buy the first quantity, first shares we will buy here. पहली बार पहला शेयर्स, जो भी हजार पांच हजार का आपको रिस्क लेना है यहां पे ले लो। You buy above the high. So basically आपका जो हाई है वो है 8044, उसके ऊपर बाय करेंगे तो 8046 थोड़ा ऊपर, और आपका जो लो है वो है 7903, 7903 रुपया, तो उसके नीचे मतलब 7900 रुपए का स्टॉप लॉस रखेंगे। ये समझ में आया पहली क्वांटिटी। अब ये समझ गया। दूसरी बार कहां पे बाय करेंगे? हम चाहते हैं कि मार्केट ऊपर जाए एंड नेक्स्ट टाइम मार्केट अगर ये रेजिस्टेंस पॉइंट के ऊपर क्लोजिंग होता है then we will buy again. लेकिन हमारा इस क्वांटिटी का टारगेट कितना है वो भी कैलकुलेट कर लो। वहां पे याद है हम लोग देख रहे थे ये टॉप टू ये बॉटम का कैलकुलेशंस कर रहे थे। सो ये बॉटम है अप्रॉक्स नौ हजार, सॉरी सात हजार नौ सौ, और ये आपका टॉप है करीब आठ हजार टू सेवन फोर। तो चलो कैलकुलेशन के लिए 8300 पकड़ लो approx, approx, I will repeat the word approx. So basically यहां पे 7900, यहां पे 8300, तो 400 पॉइंट का गैप है। ये जो गैप है जो आपको दिख रहा है from this top to this bottom is 400 रुपया। सो यहां से 800 रुपए का ऊपर का टारगेट आएगा। यहां पे अगर हाई है 8300 का तो आपका टारगेट बनता है 9100 का। You are basically expecting market to go at 9100 beyond this point. That's a calculation. अब आप चाहते हो कि मार्केट ऊपर जाए, अब थोड़ा-थोड़ा करके हम आगे जाते हैं और सीखते हैं और देखते हैं, और मार्केट ऊपर जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। You need closing above the resistance and here you get, see this, ये देखो दिख रहा है कि ये वाली कैंडल का क्लोजिंग, और एक दिन का वेट कर लो चाहिए तो। Now you have clear close, so you will buy again here. दूसरी क्वांटिटी बाय करेंगे इसके ऊपर। रेडी हो? इजी है कि हार्ड है? सुनो, है इजी। अब अगर 8 दिन पहले technical analysis में आए हो तो थोड़ा सा ट्रिकी फील हो सकता है। वो केस में क्या करो ना, रिपीट वीडियो को देखो। हेलो, रिपीट वीडियो को देखो। हम्म, है बहुत सिंपल। अब फिर से आप बाय करोगे लाइक 8400 पे आपका स्टॉप लॉस होगा 8300, सौ, सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस है एंड आपका टारगेट है 9100। सो बेसिकली अगले कुछ टाइम पे अगर मार्केट ऊपर जाता है you will achieve your targets. कुछ इस तरीके से आप देख सकते हो, यहाँ पे मार्केट ने टॉप बनाया 9200 का, so you achieve your target, trade is over. अब इसमें जो क्रीम मनी है ना, क्रीम मनी वो है ये बॉटम का। यहाँ पे जो ट्रेड आपका बनने वाला है, जो आपका ये बॉटम पे ट्रेड बनेगा, That will be mind boggling. हाँ, super risk to reward ratio, super. और ट्रेड्स देखोगे कि बस हो गया वीडियो? सर लंबा हो रहा है, मैं थक गया सर, मूवी नहीं चल रहा है, थोड़ा सा पानी पी के आओ, चाहिए तो पॉज करो, वॉशरूम जाओ, पानी पी के आओ, but come back, watch the complete video, do something for your family. अभी मेन तो बाकी है 44 पे double bottom कैसे करेंगे ट्रेड, 44 के साथ में कॉम्बिनेशन में वो डिस्कवरी, और एक आध दो पहले एग्जाम्पल देखते हैं नॉर्मल ट्रेड का, बाद में उसमें जाते हैं। सो बेसिकली चलो एक बार इस ट्रेड को थोड़ा सा मैं आउट करके दिखा देता हूं ये आपका कैसा ट्रेड बना। See this, can you see your entry, your stock selection, your entry, your exit, your stop loss, your target, everything in one glance. हम्म, अब दूसरा ट्रेड देखते हैं, थोड़ा पीछे आता हूं पूरे ध्यान से और पूरे दिलो जान से। हाँ, आई एम सुपर हैप्पी के like people are really learning, चाहे वो लाइक हमारा चैनल हो जिसपे आज के टाइम पे लाखों व्यूज आ रहे हैं, या फिर आप अगर संदीप माहेश्वरी जी का देखोगे उनका चैनल जितने लोग सीखना चाहते हैं, या फिर विवेक बिंद्रा जी है, या फिर अगेन बियर बाइसेप्स करके एक चैनल, ब्यूटीफुल। द लर्निंग का जो एटीट्यूड है वो यूट्यूब पे होना चाहिए, ठीक है, instead of that all the dance numbers and, uh, Bollywood songs and वो सब एंटरटेनमेंट के लिए अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, but then that should be 90% learning, 10% entertainment. This should be the ratio. I will repeat, 90% education, 10% entertainment, hmm, and not the reverse. ये आप देख रहे हो, it simply means that you are here to learn and grow, that's awesome. आगे चलता हूं मैं। Basically that's your stock selection. Can you see this? It's beautiful. Stock selection, stock नीचे आता है, आप देख सकते हो यहां पे आपको वो सपोर्ट का रेंज मिलता है। अब आप कहोगे सिद्धार्थ लो से मार्क करने का कि बॉडी से मार्क करने का, दैट्स योर चॉइस। आप लो और बॉडी दोनों सिलेक्ट कर सकते हो। मैं अभी सिखाने के लिए सिंपल रखता हूं और लो मार्क करता हूं। मार्केट आगे चलता है and you got the hammer, boom, bullish candle. अब जब ये बुलिश कैंडल आ चुका है, you buy above the high, you stop loss below the low, boom. What's your buy? Next buy, this is your next buy. ठीक है, हमारा टारगेट कितना बनेगा? इसका लो क्या है? इसका लो है 6869। सो बेसिकली 6900 अप्रॉक्स, 6900 का लो है, मैं लिख देता हूं यहां पे 6900 का लो है।
मैं अप्रॉक्स नंबर्स पकड़ रहा हूं ताकि आपको भी समझने में इजी रहे और मुझे भी कैलकुलेशन में इजी रहे। और यहाँ पे है सात हज़ार दो सौ पचास, सात हज़ार दो सौ पचास। सो बेसिकली आपका ढाई सौ और सौ मतलब करीब करीब साढ़े तीन सौ रुपए का रेंज बना है। साढ़े तीन सौ का रेंज है तो कितने का टारगेट? सात सौ का टारगेट। किसके ऊपर सात सौ? सात हजार दो सौ पचास के ऊपर सात सौ रुपया, मतलब सात हजार नौ सौ पचास का टारगेट आएगा। सात हजार नौ सौ पचास पे हम लाइन मार्क कर देते हैं, करीब करीब ये जोन में आपका बनता है टारगेट। सो आपका पहला बाय होगा यहां पे इसके ऊपर, और दूसरा बाय होगा अगर इसके ऊपर क्लोजिंग आता है तो। Let's go. Hmm, I am super happy अगर आप नोटबुक में ये सब ड्रॉ कर रहे हो और लिख रहे हो तो, बिकॉज पैसा बनाना है, पासबुक पे एंट्री लाना है, ज्ञानबाजी नहीं। और बिना नोटबुक पे के देख रहे हो तो ये सिर्फ ज्ञानबाजी है। ये देखो इसके ऊपर क्लोजिंग आ गया तो अब फिर से बाय करेंगे। So basically you buy above this, stop loss below this, that's your first trade, and you buy above this, stop loss below this is your second trade. Mm, did you hit your target? What's the high? High is yes, 7,991. So you hit your target, which was 7,950. Boom. Hmm, sir stop loss वाला ट्रेड दिखाओ ना। सुनो, ये मैं ना सिखा रहा हूं, जब प्रैक्टिकली आप करने जाओ ना तो आपको मैं होमवर्क देता हूं। तैयार हो होमवर्क लेने के लिए? मोस्ट ऑफ लोग नहीं है, मैं जानता हूं। <laughs> Are you ready to take some homework? Let me give you homework. इस तरीके के चार्ट्स मार्क करो जैसे मैं कर रहा हूं, सुकून से। मुझे आज कहीं नहीं जाना है, सारी मीटिंग सारे काम मैंने या तो कर चुका हूं या तो मैंने पोस्टपोन किया हुआ है आपके लिए ये क्रेजी वीडियो बनाने के लिए, ठीक है। तो इसी तरीके से आप भी अपने कामकाज कर लो और पोस्टपोन कर लो। बीच के कुछ चार पांच घंटे रखो जहां पे सौ चार्ट निकालोगे। हाँ, हंड्रेड चार्ट्स, व्हाई नॉट? हम्म, क्या आप इसके ऊपर कुछ ऐसा वीडियो, लाइक, uh, नॉट अ वीडियो, एक क्यू एंड ए सेशन चाहते हो? हाँ, कमेंट में बताना, what you need, YouTube live करे या फिर जूम पे कुछ करे। हाँ, देखते, लेट्स सी कि क्या, uh, प्रैक्टिकली वो पॉसिबल है भी या नहीं। बट देन अगर आप ऐसा कुछ चाहते हो तो डेफिनेटली आप कमेंट में बता सकते हो। बट देन ये अब तक समझ में आया यहाँ तक, ये तो बता दो। इट्स लाइक क्रेजी, हाँ, like actually we need some people from YouTube जो लोग सामने बैठे हो, मे बी ऑन अ जूम और लाइव ऑफिस में आके बैठे हैं and we shoot something like this, because for me it's like आंसर क्या है? लाइक मैं जानता हूं कि तुम लोग को ये आता है, बट देन इन लोग को ये समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, that is a big question for me. आप लोग को समझ में आया वापस सबको? यस, एब्सोल्युटली क्लियर। कुछ भी क्वेश्चन है इसमें? लाइक इजी भाषा में समझा रहा हूं कि डिफिकल्ट भाषा में समझा रहा हूं? इजी है ना? आपको समझ में आया? Until and unless you don't comment and tell me कि सर और स्लो चलो या फास्ट जाओ या इजी है या हार्ड है, मुझे नहीं समझ में आने वाला। So I will request you and recommend you कि कमेंट में कमेंट करके बताओ कि सर समझा के नहीं समझा, तो मैं फिर अगली बार उस तरीके के, उस तरीके से कुछ मॉडिफिकेशन करके बताऊँ। बिकॉज जिनको मैं जब लाइव, अ, वगैरह हमारा जो इवेंट वगैरह होता है, जो आप लोग शायद हमारा बीच में एक इवेंट हुआ था जो लोग, अ, इस वीडियो से आए थे, बिग अनाउंसमेंट वाले वीडियो से, सो उनके साथ अभी एक इवेंट हुआ था। It's more easier to explain जब कोई सामने बैठा है तब, रैदर देन मैं कैनन के कैमरे के सामने बात कर रहा हूँ। Obviously we have people but इनको सब आता है, दैट्स द थिंग। एनीवेज आगे चलता हूँ मैं। हाँ, सो बेसिकली इसके अलावा जो हमारा इवेंट है UFWP which is ultimate financial wisdom program, अभी तक आपने अगर अटेंड नहीं किया है then I will request you and letter, request you and recommend you कि आप अटेंड करो, ठीक है। प्राइस क्या है, आ, आप एक बार ये वाला वीडियो देख लो अगर नहीं देखा है तो, बिग अनाउंसमेंट वाला। And like this is one zero, like हज़ार रुपये का प्रोग्राम है, जो लाख रुपए का प्रोग्राम है बट हम हज़ार में दे रहे हैं, and with hundred percent money back guarantee on in India on YouTube. Stock market का इवेंट सौ टका मनी बैक गारंटी के साथ दुनिया में कोई नहीं देगा, इंडिया छोड़ो दुनिया में। सो, अगर आपने ये वीडियो नहीं देखा है तो एक बार देखो, आपको आइडिया आएगा मैं क्या बोल रहा हूं। आगे चलता हूं फिर, चलो आगे चलता हूं मैं, एंड देन और एक आधा चार्ट दिखा दूं तीसरा, यस लास्ट चार्ट। चलो सो बेसिकली ये मैं आपको फोटोज में दिखा देता हूँ। So basically this is a Bank Nifty, और आप, आप बैंक निफ्टी में बहुत ही क्लियरली देख सकते हो कि सबसे पहले ये ट्रेंड जो है वो नीचे आता है। कैन यू सी दिस? इस ट्रेंड के बाद में नेक्स्ट चीज जो होता है वो एक अपस्विंग है। उस अपस्विंग के बाद में वापस जो हमारा सपोर्ट एरिया बनता है मार्केट एग्जिट वहीं पे आता है। अब वहां पे you can see very clearly the green candle. Yes, obviously the white candle और a green candle depend on a software. अब वो व्हाइट कैंडल आने के बाद में you buy above the high, you stop loss below the low, और आपका जो टारगेट होता है वो इस रेंज का डबल होता है। ये जो रेंज है जो आपको दिख रही है from the swing high to swing low, जिसको सपोर्ट रेजिस्टेंस भी कहते हैं, उस रेंज का डबल आपका टारगेट बनता है। So once you buy above the high, that's your first buy. Then second buy आपका होगा इस हाई पे क्लोजिंग आने के बाद में। So as you can see एक रेजिस्टेंस के ऊपर भी क्लोज हो चुका है, that's your second buy. Now you are going for the target. Market goes up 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 and that's your target. Boom.
It works. Now the question is, you work और नॉट? हाँ, कार चलती है, सवाल सिर्फ ये है कि आप चला पाते हो कि नहीं पाते हो, राइट? प्लेन, हवाई जहाज चलता है, बट अब सवाल ये है कि आप चला पाते हो कि नहीं चला पाते हो। बोट, स्टीमर चलती है, बट सवाल ये है कि आपको आती है कि नहीं आती है, बराबर ना? इसी तरीके से स्ट्रैटेजी भी चलती है, सवाल ये है कि आप चला पाते हो कि नहीं चला पाते हो। हम्म, दो चीज की जरूरत है, थोड़ी सी मेहनत और थोड़ा सा दिल। दो चीज होगा, काम करो, 100 चार्ट निकालो और वर्क। हाँ, are you ready to take 100 chart challenge, yes और no? For your family, not for me, खुद की फैमिली के लिए। हाँ, now also I know there are lot of people who have made enough money but they don't have time. समय नहीं है, बाकी सब है। हेल्थ नहीं है, बाकी सब है। रिलेशनशिप थोड़ा खराब है, बाकी सब है। सो, उनके लिए जब आप मार्केट में से पैसा बनाते हो तो आप पैसा नहीं बना रहे हो, basically you are earning time. Job पे जाते हो, सुबह 8 बजे जाते हो, रात को 9 बजे आते हो, पैसा है, टाइम नहीं है। खुद का बिजनेस है, सेल्फ एम्प्लॉयड हो, स्ट्रेस है, टेंशन है, पैसा है, टाइम नहीं है। जब मार्केट से पैसा बनाते हो तो पैसा भी है और टाइम भी है, because at the end of the day, at the end of the day जब आप ये स्ट्रैटेजी को एग्जीक्यूट करते हो, वो टाइम पे आपको वीकेंड पे 2-3 घंटे चाहिए जहां पे आपको काम करना और स्टॉक्स ढूंढने हैं, और हर रोज शायद 15 मिनट चाहिए। हाँ, बट स्किल बढ़ाना पड़ेगा। You need to upgrade your skill, attitude, mindset, psychology. Boom, but it works. हम्म, आगे चलूं? रेडी हो आगे जाने के लिए? यस और नो? चलो, ऑसम। सो बेसिकली अब जाता हूं हमारी डिस्कवरी पे। Let me add up our own 44 moving average. Are you ready to something see mind boggling on 44 moving average? तैयार हो के नहीं हो? Yes और नो? चलो ध्यान दो अब आप यहां पे। बिलीव मी, ये चीज, ये चीज जो है वो लाखों की चीज है। अगर आप इसको एग्जीक्यूट करना शुरू कर दो, यू विल सी मैजिक। हाँ, बाय द वे, आपने ये स्विंग ट्रेडिंग वाला पूरा वीडियो देखा है कि नहीं देखा है अभी तक? If you have not seen this video, इसके बाद में अगर मैं आपको कोई वीडियो रिकमेंड करूंगा पूरा देखने के लिए तो वो ये रहेगा। Make sure you watch this video. Also मैं लाइक मेरी टीम को क्या कहूँगा, वो डिस्क्रिप्शन होता है आई गेस नीचे, तो वहाँ पे वो ऐड कर देंगे आपको लिंक वगैरह। सो बेसिकली दूसरा वीडियो मैं कोई अगर रिकमेंड करूंगा that will be this Neeta ma'am वाला वीडियो। ये इंटरव्यू अभी तक आपने नहीं देखा है, then I recommend you see this. अब डिस्क्रिप्शन वगैरह में मैं ऐड कर दूंगा अगर आपको लाइक ढूंढोगे कैसे, वरना सर्च बार में, ठीक है। सो बेसिकली चार्ट पे चलता हूं मैं। This is unique, okay, this is not a conventional, this is unconventional, but this unconventional works damn well. हाँ, पे अटेंशन, ध्यान देना, समझ में आएगा, मजा आएगा। देखो यहाँ पे, so basically again we I am on a Nifty chart only. यहाँ पे अगर आप देखोगे सो मार्केट थोड़ा सा नीचे आता है। सर ये किताब में तो ऐसा नहीं सिखाया था, आपने पहली वाली स्ट्रैटेजी सिखाई ना, वो किताब में है, मैंने सीखा है, आप गलत सिखा रहे हो। अगर ये सोच के आए हो तो विवेक बिंद्रा जी कहते दैट जितना ढक्कन मोटा उतना धंधा छोटा। ये भी वैसा ही है। हाँ, जितना ये ढक्कन मोटा है, नहीं वही सच है, वही सच है, नया आप सीख ही नहीं सकते हो। एंड मैं जो चैनल पे बात करता हूँ, मैं नया की बात करता हूँ, प्रैक्टिकलिटी की बात कर रहा हूँ। दिस इज प्रैक्टिकल, नया पुराना मुझे नहीं पता है। हम्म, सो यहाँ पे ध्यान दो, मार्केट आया नीचे, यस और नो? मार्केट आया नीचे, यस और नो? मार्केट नीचे आया, boom, that's your regular 44 moving average buy, fantastic. लेकिन आप मुझे बात, एक बात बताओ, क्या अब ये सपोर्ट एरिया है कि नहीं है? अब ये सपोर्ट जोन है कि नहीं है? यस और नो? ये जो आपका जोन बन चुका है यहाँ पे, क्या ये आपका सपोर्ट जोन है? Yes, this is your support zone. क्या नेक्स्ट टाइम मार्केट अगर यहाँ पे आता है, is it your double bottom buy, yes और नो? यस और नो? ध्यान इधर, यस और नो? जवाब नहीं दोगे तो कैसे मजा आएगा बताओ? भूत के जैसा है, मुर्दे के जैसा बैठे हो, बोल रहा है कोई बंदा, ऐसा कैसे वीडियो देखते हैं यार, नो एनर्जी। चलो, सो बेसिकली यहां पे मैं अगर आऊं, then I need a double bottom. Boom, is it your buy और not? Yes और no? That's your double bottom buy. चाहे आप ये हैमर के ऊपर बाय करो, that's your choice. Now it's your choice कि आप यहाँ पे बाय करते हो कि यहाँ पे बाय करते हो, जो मैंने ऑलरेडी आपको कहा। अब या ये भी बुलिश कैंडल ही है बिकॉज इसको हैमर कहते हैं। आपने अगर मेरी technical analysis वाली प्लेलिस्ट नहीं देखी है देन मेक श्योर आप वो भी देख सकते हो, आपको अगर सीखना है तो। So that's my buy, what's my target? So this is my basic, uh, resistance. So basically इसका जो हाइट है जो है, uh, लाइक सेवन सेवन हंड्रेड और सेवन नाइन हंड्रेड फिफ्टी, सो करीब ढाई सौ रुपये का रेंज है। तो 500 पॉइंट ऊपर टारगेट आएगा आपको। 500 पॉइंट मतलब 8400 के आसपास आपका टारगेट बनेगा। You buy above the high, you stop loss below the low, and आपका फिर टारगेट बनेगा करीब करीब ये जोन में। सो Did you reach your target? Not yet maybe. Okay, अब यहां पे जाके आपका टारगेट अचीव हुआ। Can you see this? अब स्ट्रैटेजी समझे क्या है, फिर से एक बार दिखाऊं, एक बार लाइक, आ, स्केच पेन से देखे क्या है strategy, it will be good for you. आप इसको इजीली अच्छे से एक बार समझ पाएंगे और फिर हम चार्ट पे एक बार वापस चेक कर लेंगे, ठीक है। So, uh, let me remove everything first जो पुराना हमने ड्रॉ करके रखा था। So remove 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 and then हमारा ये है 44 मूविंग एवरेज जो आप जानते हो, that's your 44 moving average. Yes और नो? ध्यान है पूरा यहाँ पे आज? यस, ऑसम। देखो, सो बेसिकली ये आपका मूविंग एवरेज है, ये आपका नॉर्मल 44 सपोर्ट बाय। हाँ, अगर आप चैनल पे बिल्कुल नए हो और आपने पहली बार ये 44 मूविंग एवरेज नामक चिड़िया सुनी है, so I will, uh, recommend you कि आप प्लेलिस्ट देखो। ये बेसिकली, uh, स्ट्रैटेजी है जो हम यूज़ करते हैं, काफ़ी लोगों ने इससे पैसा बनाया है, so you can also use this. So basically now this is your range of buy. Market अगर यहाँ से ऊपर जाता है और फिर से ये जोन में आके यहाँ पे आपको बाय मिलता है, so this is your beautiful spot to buy. 44 plus double bottom, crazy. If you get something like this you should trade. This is unconventional, this is unconventional. ये ट्रेड करने की सबसे बड़ी खासियत पता है क्या है? You are going with the trend. भाव भगवान छे, और जब भगवान ऊपर जा रहा है तो हम कौन होते हैं बोलने वाले के नहीं जाएगा और मार्केट ऊपर। That's why it works, that's why it works. हाँ, generally I speak 2 hours on just on this हमारे इवेंट में, बट देन अभी के लिए मैं 2 घंटा इस पे नहीं बोल सकता हूँ कि भाव भगवान से और ऊपर जाएगा तो बाय करो। I need to stick with my content, I need to stick with my strategy. हाँ, दिस इज क्रेजी। आपको ये बाय करना है जो मैं अभी आपको ड्रॉ करके दिखाया हूं। Are you ready to trade this? Practice करने के लिए तैयार हो, मेहनत करने के लिए तैयार हो, हाँ कि ना? यस और नो? चलो अब कुछ एग्जाम्पल देखते हैं तो आपको समझ में आएगा। See this, that's your trade, 44 plus double bottom. और भी कुछ ट्रेड देखेंगे, आप थोड़ा सा फटाफट देखेंगे बिकॉज मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका हूं कि कैसे ये स्ट्रैटेजी काम करता है। And for me I can like be little bit faster with this even more. See this, can you see this double bottom? कि आपको जूम करके ही दिखाऊं? चलो एक बार जूम कर ले, थोड़ा सा पीछे आता हूं एंड बाद में मैं जूम करके थोड़ा सा फटाफट चलता हूं, इट वुड बी ग्रेट। आ, चलो फैंटास्टिक। सो मैं यहां से शुरू करता हूं, विच इज अप्रॉक्स 2006 2007। हम्म, अब देखना बड़े ध्यान से, Uh, that's little bit here और there. That's your normal double bottom, जो आपका रेगुलर स्ट्रैटेजी है वो, हाँ, नॉट 44 वाला रेगुलर स्ट्रैटेजी है वो आपका। क्या ये है हमारा double bottom? हाँ, अगेन दिस इज अनकन्वेंशनल, ठीक है। आर्ग्यूमेंट बहुत हो सकता है इसमें, सर गलत है सर, रिलैक्स रिलैक्स, किताब के हिसाब से गलत है, but then what I am showing you is double bottom with 44, boom. So basically that's your body to body support, that's your double bottom with 44 rising, bang on. That's the one. Can you see this beauty? Yes or no? Pay attention, पूरा ध्यान यहाँ पे। ये अपना क्रैश आया और क्रैश के बाद में फिर एक बार मार्केट ऊपर चढ़ा। सी दिस, बूम। एवरेज थोड़ा सा वहां पे टिल्टेड है, but then you can choose it for yourself that are you comfortable with this or not. Yes, आप देख पा रहे हो, that's your trade. Can you see this? This is unconventional 44 double bottom, unconventional 44 double bottom strategy. Can you see this? पहला मार्केट ने सपोर्ट लिया, चलो पेपर पे दिखाता हूं एक बार मैं फिर से आपको। That's your moving average. Then पहला मार्केट आया यहाँ पे, दूसरी बार आया यहाँ पे, that's your buy point, that's your entry. जो भी इसका हाइट है, हाइट को मैं ब्लू कलर से मार्क करता हूँ, दैट्स योर हाइट। ये ब्लू टू ये ब्लू, ये जो भी आपका हाइट है उसका डबल आपका टारगेट। सो बेसिकली ये 5 रुपए का हाइट है तो आपका 10 रुपये ऊपर टारगेट आएगा, दैट्स योर टारगेट। बो एग्जीक्यूशन करना हो, करना है यार। लाइक आपने बहुत वीडियो देखे होंगे यूट्यूब पे, गूगल पे, यहाँ वहाँ, व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, एग्जीक्यूट कितना किया? हाँ, मेरे वीडियोस देखे या संदीप माहेश्वरी जी के वीडियोस देखे, एग्जीक्यूट कितना किया, रिजल्ट कितना आया, पासबुक पे एंट्री कितना आया, जिंदगी कितनी सुधरी, गोल कितने पूरे हुए, उससे मतलब है सिर्फ, बाकी सब ज्ञान है, फालतू है वेरी फ्रैंकली। इवन मेरे भी वीडियोस अगर आप एग्जीक्यूट नहीं करते हो तो। आगे चलता हूं मैं, सौदा मारो, सौदा, बिना सौदा मारे कुछ नहीं होगा। सी दिस, यस, थोड़ा 44 के नीचे है, but then you are not trading 44, you are trading 44 with dub-, uh, double bottom with 44. So double bottom सही है यहाँ पे, 44 नहीं है। सो अप्रॉक्स 19-20 वाला ट्रेड है, आप छोड़ सकते हो या ले सकते हो, that's your choice. See that's the trade, perfect, that's the trade. हाँ, अब आपको मैं दिखाता हूं इसको आप इजीली कैसे ढूंढ सकते हो, ठीक है, इजीली कैसे ढूंढना है। वीकेंड पे 200 स्टॉक, 500 स्टॉक, फास्ट स्कैनिंग कैसे होता है मैं आपको वो दिखाता हूँ। ये बेसिकली मेरे पास सॉफ्टवेयर का नाम है की स्टॉक्स, ठीक है। आप खुद से कोई भी ढूंढ सकते हो, यूट्यूब गूगल करो, software scan, chart pattern scan, बहुत मिल जाते हैं फ्री के सॉफ्टवेयर, और पेड भी मिल जाते हैं। पेड हज़ार रुपये से लेके दस लाख तक के सॉफ्टवेयर मिलते हैं। दस लाख, बिल्कुल सही सुना आपने। सो ये बेसिकली दो हज़ार के रेंज में आता है, डेढ़ दो हज़ार का है। सो आप ढूंढ सकते हो कि आपके लिए अच्छा कौन सा है। हाँ आ, सो चलो, सो बेसिकली मैं सबसे पहले जाऊंगा निफ्टी 500 में, C N X five hundred, C N X five hundred, हाँ, एंड मैं जाऊंगा डेली चार्ट में। डेली चार्ट में यहाँ पे आप देख सकते हो सर्च double bottom है, can you see this, search double bottom. तो मैं सर्च double bottom पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे बहुत सारे पैरामीटर्स है, ये आप सॉफ्टवेयर वाले को पूछ सकते हो कि how to scan the software. मैं यहाँ पे सॉफ्टवेयर नहीं सिखा रहा हूं, मैं यहाँ पे स्ट्रैटेजी सिखा रहा हूं। आपको सॉफ्टवेयर सीखना है तो आप सॉफ्टवेयर वाले को कांटेक्ट कीजिए जिससे भी आप खरीदते हो। हाँ, अगर आपको आशीष से बाय करना है तो उसको मेल भेजना, गूगल पे सर्च कर लो, खुद डिस्क्रिप्शन में कोई लिंक नहीं है, ठीक है। गूगल पे सर्च करना की stock technical analysis software Ashish Sharma something like that, तो मिलेगा। उसको मेल भेजना, उसको बोलना कि मुझे ये सॉफ्टवेयर चाहिए, या तो, या तो आप उसको बोलना कि मुझे सिद्धार्थ ने बोला है कि पंद्रह बीस दिन का फ्री ट्रायल दोगे, वैसा कुछ अच्छे से मेल भेजना कि सिद्धार्थ ने रेकमेंड किया आपका नाम और उसने बोला कि पंद्रह बीस दिन मुझे फ्री दे दो, समथिंग लाइक that, तो आपको वो भेज देगा मेरे नाम पे फ्री। बट then मुद्दे की बात है कि सॉफ्टवेयर कोई भी यूज करो, ऐसा कोई फिल्टर होना चाहिए जहां पे आप सर्च कर सको, ठीक है। फाल्कन वाल्कन भी आता है, और क्या आता है सॉफ्टवेयर, स्पाइडर आता है, और क्या आता है, ब्लूमबर्ग आता है, और क्या आता है, एडवांस गेट आता है। वैसा कोई भी बहुत सॉफ्टवेयर है मार्केट में, सर्च करो कौन सा आपको जमता है। हाँ, अब कमेंट में ये मत लिखना कि सर कौन सा सॉफ्टवेयर खरीदूं, मैंने वीडियो में बताया है, पांच छह नाम दिया है, अब आप ढूंढो। एनीवेज, मिनिमम नंबर, ये बेसिकली एक सेटिंग है, जो भी सेटिंग है यहाँ पे मल्टीपल चीजें मिलेंगी। सेकंड बॉटम बना, ब्रोकन नेकलाइन ब्रेक हुआ, या फिर यहाँ पे भी टू बार टेन बार है, ये सब आप स्टडी करना। मैं डिफॉल्ट पे ही रन कर रहा हूँ, बाकी आप ढूंढो आपको क्या करना है वो, ठीक है। स्कैन हो रहा है, दस पंद्रह सेकंड जाता है स्कैन में, सो थोड़ा like have a sip of water.
फैंटास्टिक हो गया। सो बेसिकली आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपको स्टॉक्स मिल जाएंगे जो अप्रॉक्स double bottom है। See this, that's your double bottom, boom, yes. So we can trade this. Then this is also like near to the support zone only, that's your perfect double bottom, that's also near the double bottom, that's also near the double bottom. आप देख सकते हो कितना प्रिसीजन के टाइम, प्रिसीजन के साथ में आज के टाइम पे सॉफ्टवेयर्स हमको काम करके दे देते हैं, right? And like I always say that I am super happy and grateful for Bill Gates and Steve Jobs, जिन्हों-, जिन्होंने हमारे लिए इतनी ब्यूटीफुल चीज़ें बनाई एंड हमारा काम इतना आसान किया। प्लस उसमें ये जिन भी लोगों ने सॉफ्टवेयर बनाया, चाहे आशीष है या फिर कोई भी है, लाइक शेर खान है या फिर एडवांस गेट है, ब्लूमबर्ग है, super grateful to those people, because अगर वो नहीं होते तो आज मुझे double bottom स्कैन करने को चार घंटे या आठ घंटे लग जाते, मैंने दो मिनट में पूरा फिल्टर कर लिया। That's crazy, right? So like have that gratitude within you. That's an extra bonus stock market money making strategy, that be grateful. हाँ, जनरली हम इन टॉपिक्स पे बात नहीं करते हैं यहाँ पे, but that is something very important. हाँ, एनीवेज चलो, सो बेसिकली ये था स्ट्रैटेजी। अब जाते हैं वापस हमारे पीपीटी पे। Are you ready? चलो और थोड़ा एग्जाम्पल देखोगे, चलो और थोड़े से एग्जाम्पल देखते हैं हम चार्ट पे। और कोई स्टॉक लेते हैं, स्टॉक का बताओ नाम। चलो मारुति ओपन करते, मारुति, ऑसम। सो मारुति पे थोड़ा सा पीछे आ जाओ, पीछे पीछे पीछे, एंड और थोड़ा सा पीछे जाओ, let me mark it out. चलो फैंटास्टिक, जूम करूं थोड़ा सा, fantastic. See this now, this is a double bottom और ये आपका रहा buy, then this is your double bottom and ये आपका रहा बाय। हम्म, देन आगे चलूं और लाइक आई गेस इस पे तो एक क्यू एंड ए सेशन बनता है अपना, चाहे यूट्यूब पे करे चाहे जूम पे करे, बट देन ये क्रेजी वीडियो रहा है। Fantastic, see this, see the, it's crazy. आपको हमेशा ये ड्राइंग याद रखना है। यहाँ पे जो मैं आपको ड्राइंग बताया हूँ नोटबुक में, आपको हमेशा इसको याद रखना है। This is very important. ये ड्राइंग याद है तो आप ट्रेड कर लोगे। एंड आई होप आप नोटबुक वगैरह लेके बैठे थे और ये सब कुछ आपने ड्रॉ किया है और आपने बनाया है। See this, that's your buy, see this, that's your buy, boom, and then the down trend starts. यहाँ पे आप एक अप्रॉक्स double bottom आपको दिख सकता है, and then you have this one also. This is unconventional, हाँ, this is not the orthodox trading.
It works. It now the question is, you work or not? Hmm? Are you ready to work? पैसा बनाना है, freedom of time, freedom of money, good life, hmm? Then do this. आगे चलूं मैं पीपीटी पे आ जाऊं वापस। सो बेसिकली हमने ये सारी चीजें देख ली है, अब आगे चलते हैं हम। When this strategy won't work, this strategy won't work in a bearish market, ठीक है। इवन दो पेज पे आता हूं वापस, हमारा जो स्ट्रैटेजी था पहला वाला, लाइक एक मैंने बुकिश सिखाया और एक मैंने अपना 44 वाला सिखाया। सो बेसिकली हमारा जो पहला स्ट्रैटेजी है उसमें ये डाउन ट्रेंड पे ही आपको बाय मिलता है कुछ ऐसे। सो बेसिकली ये एक ऐसी चीज़ है जो आप कर सकते हो, बट then ये अगर बेयर मार्केट कंटिन्यू होता है, सो मैं इसको फिर से एक बार डिलीट कर देता हूँ। मैं आपको बोल रहा हूँ अगर ये बेयर मार्केट कंटिन्यू होता है ऐसे, तो उसमें ये काम नहीं करेगा, ये आपका स्टॉप लॉस हुआ और ये वाला ट्रेड आपका चलेगा। हम्म, अब समझ पा रहे हो ना मैं क्या बोल रहा हूं? आपका पहला वाला स्टॉप लॉस हुआ because this is a bear market. So ये स्ट्रेटजी बेयर मार्केट में काम नहीं करेगा। So basically that's a disadvantage of the strategy कि सर बेयर मार्केट में क्या करने का, उसके लिए फिर कभी अपन मिलेंगे, ठीक है। ऑलरेडी वीडियो आई गेस एक घंटे से ऊपर का हो चुका है। So when this strategy won't work, it won't work in bear market में आपके स्टॉप लॉसेस होंगे। थ्री थिंग्स टू रिमेंबर, तीन चीजें जो आपको याद रखनी है ये स्ट्रैटेजी के साथ में। पहला चीज, सी लाइक अ किड, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बच्चे के जैसे देखना है आपको। बेसिकली हमेशा ऐसा ड्राइंग याद रखना है, you just need to remember this drawing. हमेशा आपको ये ऐसा ड्राइंग याद रखना है एंड देन आप उससे ही ट्रेड करोगे, चाहे वो 44 वाला मेरा अनकन्वेंशनल ड्राइंग हो, चाहे मेरा double bottom का कन्वेंशनल ड्राइंग हो, चाहे मेरा डबल क्वांटिटी को ट्रेड करने वाला ड्राइंग हो, आपको हमेशा ये ड्राइंग्स याद रखने हैं। सी लाइक अ किड, बच्चों के जैसे देखना है। इसके बाद में ट्रेड लाइक अ प्रोफेशनल, ज्यादा रिस्क लिया, कम रिस्क लिया, मन हुआ तब किया, आज किया फिर एक साल बाद किया, ये नहीं चलेगा। हाँ, इट्स नॉट अ हॉबी। बहुत लोग मार्केट में आते हैं, हॉबी है, मजा आता है। भाई मजा आता है तो मुंबई में आओ, एस एल वर्ल्ड जाके आओ, घूम के आओ। एस एल वर्ल्ड नहीं पता है गूगल कर लेना ये वीडियो के बाद में। हम्म, market is expensive hobby and nobody can afford it. फिर से बोलता हूं सुनो, market is expensive hobby and no one can afford it.
Better you go to SL world. Treat it like a hardcore business. Yes. By the way, अगर आपको ये जानने में शायद खुशी होगी that we are working on a 44 moving average mastery book. कुछ प्लान कर रहे एक आध बुक लाइक प्रॉपर पे अगर पूरा नॉलेज उसमें समेट के लिख पाऊँ, 44 मूविंग एवरेज मास्टरी, उसके अंदर करीब एक मोटा सा चैप्टर है, it's a hardcore business. It's a hardcore business. So treat it like a business. Trade like professional, not like a hobby. Then trade daily and weekly. हाँ, I recommend you trade daily and weekly and nothing else. बाकी तो फिर आपकी मर्जी कि आपको क्या ट्रेड करना है। देन पांच गलतियां जो double bottom ट्रेड करने के टाइम पे होंगी या जो टेक्निकल पे ट्रेड करने वाले लोग करते हैं। सबसे पहली गलती, ट्रेड विद हाफ और रॉन्ग नॉलेज। थोड़ा बहुत कहीं से सीख लिया, कहीं से कुछ हो गया, बस चालू हो गए। हाँ, अब पिछली बार लाइक जो मैं आपको बोल रहा था बिग अनाउंसमेंट वाला वीडियो, उसमें से हमारे पार्टिसिपेंट आए थे, 40 years of experience in market and after the attending event he was like, Siddharth ये तो ऐसा लग रहा है कि मैं आज ही नया नया मार्केट में आया हूँ, तूने इतना नया नया सिखा दिया। So it's always room for improvement. Don't trade with half knowledge, take full knowledge, learn the whole thing and then move forward. उसके बाद में रैंडम टूल ट्रेडिंग, कभी double bottom, कभी और कुछ, कभी और कुछ, कभी फिबोनाची, कभी एलियट वेव, कभी स्टोकास्टिक, कभी आरएसआई। सर price action पे स्ट्रेटजी सिखाओ, सर price action पे कभी हिंकेनाशी, सर गैन थियरी सिखाओ, सर एलियट वेव सिखाओ। भाई जो सिखाया उस पे तो पैसा बना ले। कड़वा सच है, थोड़ा सा लाइक दिल दुखने वाला सच है, जो सिखाया उस पे तो पैसा बना ले मेरी जान, उस पे तो पैसा बना ले। सो रैंडम टूल ट्रेडिंग नहीं, डिसिप्लिन ट्रेडिंग। इसके बाद में ओवर डिपेंडेंट ऑन टूल, इतने टूल लगा के रखे, RSI, stochastic, MACD, moving average, Bollinger band, Elliott wave, उसके ऊपर फिबोनाची। આવી રીતે ટ્રેડ ન થાય ભાઈ, કાઢ પેલા બધા इंडिकेटर, हिंदी में बोलता हूं, ऐसे ट्रेड नहीं होता है भाई, निकालो सब इंडिकेटर। मराठी में बोलता हूं, असं ट्रेड नहीं होता, काढा सगळे इंडिकेटर। इंग्लिश में भी बोल दूं एक बार, remove all the indicator and focus on the one thing which you master of. Without mastery nothing works.
Then trading without back testing, मैंने आज सिखा दिया, कल से सौदा मारना चालू। भाई थोड़ा बैक टेस्टिंग तो करो, प्रैक्टिस तो करो। हाँ, ये पूरा का पूरा वीडियो नॉलेज के लिए है, मेरा समझ मैंने आपको बताया, अब आपको कितना समझा ये किसको पता है। हाँ, like even in that big announcement वाला प्रोग्राम हजार रुपए में भी चेक जर्नल, जो लोग ट्रेड करते हैं वो हम चेक करते हैं हर महीने में। Just the reason is very one thing कि मैंने तो अच्छे से समझा दिया, आपको कितना समझ में आया मेरी जान, वो कौन बताएगा। Yes, so basically trade like program नहीं करना है, कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, कोई फर्क नहीं, किसी से मत सीखो। हाँ, सिर्फ ये बोलना चाह रहा हूं मैं, खुद को तो एनालिसिस और रिव्यू करो पीछे जाके बैक टेस्टिंग में कि आपको कितना आता है। Does that make sense, yes और नो? पीछे जाओ, निफ्टी के चार्ट 2005 से पूरे देखो, बैंक निफ्टी देखो, टाटा मोटर देखो, टाटा स्टील देखो, मारुति देखो, सारे स्टॉक को बैक टेस्टिंग करो कि कितना पैसा बना, स्ट्रेटजी चलता भी है कि सिद्धार्थ ने कुछ भी सिखा दिया है। Does that make sense, yes और no? Go to the back chart, test it. Yeah, awesome. I'm super happy and pumped to give you this, and I feel like अभी तो वीडियो शुरू हुआ था, इतना जल्दी खत्म हो गया। I don't know how you are feeling right now. You are exhausted or you are like pumped के यार इतना जल्दी डेढ़ घंटा हो गया, एक सवा घंटा हो गया, पता भी नहीं चला। Anyways, I'm super happy and pumped. इसके अलावा आप क्या देखना चाहोगे वो कमेंट में बताना। ये वीडियो कैसा था, द मैराथन वीडियो बहुत बड़ा था, but I, I, I don't feel like that. ये वीडियो कैसा था, समझ आया कि नहीं आया, ज़्यादा कॉम्प्लेक्स था, सिंपल था, कोई क्यू एंड ए की ज़रूरत है कि नहीं है, कुछ क्वेश्चन है तो कमेंट में ही लिख दो। और 44 एम ए सिंपल यूज़ करना है, एक्सपोनेंशियल नहीं करना है। हाँ, अगले हफ्ते कौन सा वीडियो देखना चाहोगे? I will meet you next week Friday. Till that time, be disciplined, because discipline is one of the most important thing to make money in stock market.